दोस्तों, आज की इस वीडियो में सीखेंगे pratishat nikalna. तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है पचास का तीस प्रतिशत क्या होगा। अगला दिया है छः सौ अस्सी का बीस प्रतिशत क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दो सौ प्रतिशत का, अब देखिए इसमें डिफरेंस है, छः सौ अस्सी का बीस प्रतिशत था और ये दिया है दो सौ प्रतिशत का चालीस प्रतिशत कितना होगा। अगला क्वेश्चन दिया है नौ सौ का साठ का तीस प्रतिशत कितना होगा। तो चलिए देखते हैं एक एक क्वेश्चन। सबसे पहले देखते हैं पचास का तीस प्रतिशत कितना होगा। तो इसको किस प्रकार से करेंगे, दिया है पचास का का मतलब होता है गुणा तीस प्रतिशत और प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ। ठीक, पचास का का मतलब गुणा तीस और प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो जीरो से एक जीरो कैंसिल, फिर इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और अब बचा क्या, ऊपर में बचा पाँच और तीन, यानी कि हो जाएगा पंद्रह और नीचे है वन, तो वन से डिवाइड करने का कोई मतलब नहीं, उतना ही आएगा। तो यानी कि ये हो जाएगा हमारा पंद्रह प्रतिशत, सॉरी ये प्रतिशत तो निकालना ही है, यानी कि पचास का तीस प्रतिशत कितना होगा, तो हो जाएगा पंद्रह, जो कि हमारा हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला दिया है छः सौ अस्सी का बीस प्रतिशत, छः सौ अस्सी का बीस प्रतिशत निकालना है, यानी कि सबसे पहले क्या करेंगे, छः सौ अस्सी का का मतलब होता है गुणा बीस और प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। अब इसको हम कर लेंगे सॉल्व, तो जीरो से जीरो जो कट रहा है उसको काट देंगे, फिर जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब इसको कर लेंगे सीधे सीधे मल्टीप्लाई, तो दो अठे सोलह का छः एक, दो छंग बारह और एक तेरह, यानी कि ये हो जाएगा हमारा कितना, छः सौ अस्सी का बीस प्रतिशत अगर निकालेंगे तो कितना आएगा, वन थर्टी सिक्स, एक सौ छत्तीस। यही हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला दिया है थर्ड क्वेश्चन है दो सौ का, सॉरी दो सौ प्रतिशत का चालीस प्रतिशत निकालना है। ये थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है। तो दो सौ प्रतिशत का मतलब बटे में सौ, उसके बाद दिया है का, का का मतलब होता है गुणा चालीस प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। इस प्रकार से इसको करेंगे। अब इसको कर लेंगे सॉल्व, तो ऊपर नीचे जो कट रहा होगा उसको काट देंगे। दो जीरो से ये दो जीरो कट गए और यहाँ पर एक जीरो है, यानी कि एक जीरो ये कट गया और कुछ सॉल्व हो रहा है, दो से दो दूनी चार और दो पचे दस। अब तो सॉल्व नहीं होगा तो यानी कि ये हो जाएगा हमारा ऊपर में बचा two into two upon five बराबर चार बटे पाँच आया, तो ये हो जाएगा चार बटे पाँच। इसको और आगे सॉल्व करना चाहें तो चार में पाँच का भाग लगाना है, यानी कि एक डेसिमल लगाएंगे तो यहाँ जीरो बढ़ा देंगे और पाँच अठे चालीस, यानी कि आएगा हमारा पॉइंट एट। यही हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला दिया है चौथा क्वेश्चन, नौ सौ का साठ का तीस प्रतिशत। तो चलिए इसको देखते हैं। नौ सौ का का मतलब गुणा साठ, फिर दिया है का, का का मतलब होता है गुणा तीस और प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। अब इसको कर लेंगे सॉल्व, इस प्रकार से लिखेंगे। देखिए सबसे पहले क्या करना, नौ सौ का, का का मतलब गुणा साठ, फिर का का मतलब गुणा और तीस प्रतिशत का मतलब बटे में सौ। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए जो कट रहा होगा उसको काट देंगे। एक जीरो से ये जीरो कट हो गया और एक जीरो से ये जीरो कट हो गया। अब ऊपर में बचा कितना, अब तो कुछ सॉल्व नहीं होगा, कटेगा नहीं। तो ये है नौ सौ और गुणा छः गुणा तीन, तो नौ तीन छः अट्ठारह, अट्ठारह और तो हमारा बचेगा कितना, नौ सौ गुणा यहाँ बचा छः गुणा तीन, तो हो जाएगा तीन छः अट्ठारह और अट्ठारह नवैया एक सौ बासठ, अट्ठारह नवाई एक सौ बासठ और दो जीरो हैं तो यहाँ दो जीरो लगा लेंगे, यानी कि हमारा आंसर कितना हो जाएगा सोलह हज़ार दो सौ। यानी कि जब इसको सॉल्व करें नौ सौ का साठ का तीस प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा सोलह हज़ार दो सौ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन दिया है जैसे पाँच सौ प्रतिशत का पचास प्रतिशत का साठ प्रतिशत कितना होगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे। दिया है पाँच सौ प्रतिशत का मतलब बटे में सौ, फिर का, का का मतलब होता है गुणा पचास प्रतिशत, तो पचास प्रतिशत का मतलब बटे में सौ, फिर का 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 मतलब गुणा और साठ pratishat pratishat का मतलब बटे में सौ, ये हमने लिख लिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले ऊपर नीचे जो भी संख्याएं कट रही होंगी उनको काट देंगे। सबसे पहले तो जीरो से जीरो कट करेंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गए और ये दो जीरो हैं तो एक दो जीरो कट गए। अब ऊपर की संख्याओं को गुणा कर लेंगे तो ऊपर में बचा पाँच गुणा पाँच गुणा छः और नीचे कितना बचेगा तो ये बचा सौ। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस छक्का, तो ये पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ बटे सौ। अब देखिए एक जीरो से ये जीरो कट जाएगा और बचा पंद्रह, पंद्रह बटे दस। अब दस से पंद्रह में भाग करेंगे तो दस एक कम दस और दस बचे पचास, यानी कि हमारा आंसर कितना आएगा वन पॉइंट फाइव। पाँच सौ pratishat का पचास pratishat का साठ pratishat निकालेंगे तो कितना आएगा वन पॉइंट फाइव। यही हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।